ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। दोस्तों दोस्तों वैशाख अमावस्या पर भूल कर भी ना करें ये गलती। एक छोटी सी गलती आपको धनवान से कंगाल कर सकती है। वहीं वैशाख अमावस्या के दिन कुछ खास काम करने से सोया हुआ भाग्य जाग सकता है। तो चलिए जानते हैं हमारे सनातन धर्म में वैशाख अमावस्या के कौन से नियम बताए गए हैं, कौन से ऐसे कार्य हैं जो हमें वैशाख अमावस्या के दिन भूल कर भी नहीं करने चाहिए और अपनी सोई किस्मत को जगाने के लिए कौन से कार्य हमें वैशाख अमावस्या के दिन जरूर करने चाहिए। दोस्तों 20 अप्रैल 2023 को हिंदू नववर्ष की पहली अमावस्या है। इसे वैशाख अमावस्या के नाम से भी जाना जाता है। अमावस्या तिथि पितरों को समर्पित होती है। इस दिन पूर्वजों की याद में धर्म कर्म किए जाते हैं, गरीबों को भोजन किया जाता है, पिंडदान किए जाते हैं। ऐसे में वैशाख अमावस्या तिथि पर कोई भी मांगलिक कार्य, शुभ कार्यों के लिए खरीदारी नहीं करनी चाहिए, किसी भी नए काम की शुरुआत नहीं करनी चाहिए, क्योंकि ये दिन हमारा पितरों को समर्पित होता है। तो ऐसा करने से हमें कार्यों में सफलता नहीं मिलती है। दोस्तों दक्षिण भारत में वैशाख अमावस्या की तिथि पर शनि जयंती भी मनाई जाती है। तो इसलिए शनि के प्रकोप से बचने के लिए आपको वैशाख अमावस्या के दिन कोई भी ऐसी गलती नहीं करनी चाहिए ताकि आपसे शनिदेव नाराज हो। इस दिन किसी भी ऐसा व्यक्ति को या गरीब व्यक्ति को किसी भी काम के लिए परेशान ना करें। ऐसा करने से आपसे शनिदेव नाराज हो सकते हैं और आपका जीवन कष्टों से घिर सकता है। इसके अलावा वैशाख अमावस्या को सुतवाई अमावस्या के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि इस दिन सत्तू खाने से, सत्तू का दान करने से सौभाग्य की वृद्धि होती है, घर में धन दान की वृद्धि होती है। तो इस दिन आप सत्तू का दान जरूर करें और सत्तू जरूर खाएं। इस दिन उड़द या उड़द से बनी कोई भी चीज़ नहीं खानी चाहिए, क्योंकि इस दिन शनि जयंती मनाई जाती है। ऐसा करने से शनि की पूजा निष्फल मानी जाती है। वैशाख अमावस्या पर साल का सबसे पहला सूर्य ग्रहण लग रहा है। हालांकि इसका असर भारत में नहीं होगा, लेकिन फिर भी ग्रहण की अवधि में आप पीपल और तुलसी की पूजा ना करें, इससे आपको शनि दोष लग सकता है। ग्रहण के बाद शाम के समय पीपल में दीपक लगाकर शनि चालीसा का पाठ जरूर करें। ऐसा करने से शनि की साढ़े साती और शनि की महादशा में कमी आती है। दोस्तों हमारे सनातन धर्म में वैशाख अमावस्या स्नान दान के लिए सबसे महत्वपूर्ण मानी जाती है। कहते हैं इस दिन गंगा नदी में स्नान जरूर करना चाहिए और गरीबों को दान जरूर करना चाहिए। लेकिन यदि आप गंगा नदी में स्नान नहीं कर सकते हैं तो अपने घर पर ही जब आप बाल्टी में स्नान करते हैं तो उसमें ही थोड़ा सा गंगा जल मिला लीजिए, काले तिल डाल लीजिए और थोड़ी सी हल्दी डालकर स्नान कीजिए। ऐसे करने से शनि दोषों से मुक्ति मिलती है। अमावस्या पर गलती से भी तामसिक भोजन नहीं करना चाहिए, मांसाहार भोजन नहीं करना चाहिए, मदिरा का सेवन नहीं करना चाहिए। पुराणों में बताया गया है जो व्यक्ति इस दिन इन कामों को करता है वो भविष्य में पाई पाई के लिए मोहताज हो जाता है। धनवान व्यक्ति भी कंगाल हो सकता है। दोस्तों वैशाख अमावस्या के दिन हमेशा सात्विक भोजन करना चाहिए और साथ ही ब्राह्मणों को भी भोजन कराना चाहिए। अमावस्या पर यदि आप पितृदोष और काल सर्प दोष से मुक्ति पाना चाहते हैं तो इसके लिए पितरों के नाम से ब्राह्मणों को भोजन जरूर कराएं। भोजन का कुछ भाग कौवों को, गाय और कुत्ते को खाने के लिए दीजिए। यदि आप वास्तु दोष और ग्रह दोष से छुटकारा पाना चाहते हैं तो वैशाख अमावस्या पर राहगीरों को पानी पिलाइए और पक्षियों के लिए दाना जरूर डालिए। स्नान के बाद श्रीहरि की पूजा कीजिए। जो भी आपके इष्ट देव हैं आपको उनकी पूजा करनी चाहिए। परिवार के बुजुर्ग सदस्यों का आशीर्वाद लेना चाहिए। साथ ही तांबे के बर्तन में भगवान सूर्य को एक लोटा जल जरूर अर्पित करें। सूर्य देव की पूजा करने के बाद अपने पूर्वजों का स्मरण करें।
वैशाख अमावस्या के दिन दान जरूर करना चाहिए। तिल के बीज पानी में डालकर स्नान करना चाहिए। गरीब और ज़रूरतमंद लोगों को खाने पीने की चीज़ों का दान जरूर करना चाहिए। चलिए अब जानते हैं वैशाख अमावस्या कब की रहेगी, 19 अप्रैल की या 20 अप्रैल की। दोस्तों वैशाख अमावस्या का प्रारंभ होगा 19 अप्रैल सुबह ग्यारह बजकर तेईस मिनट से और वैशाख अमावस्या का समापन होगा 20 अप्रैल सुबह नौ बजकर इकतालीस मिनट से। अमावस्या स्नान दान का शुभ मुहूर्त 20 अप्रैल सुबह चार बजकर तेईस मिनट से दोपहर ग्यारह बजकर बीस मिनट तक का रहेगा, क्योंकि भारत में उदय तिथि के साथ ही कोई भी व्रत या त्यौहार मनाया जाता है। तो उदय तिथि के आधार पर वैशाख अमावस्या 20 अप्रैल को मनाई जाएगी। इस दिन पवित्र नदियों में स्नान और दान किया जाता है। इसके अलावा कहते हैं साल का सबसे पहला सूर्य ग्रहण लग रहा है। सूर्य ग्रहण का समय रहेगा सुबह सात बजकर चार मिनट से दोपहर बारह बजकर उनतीस मिनट तक। हालांकि ग्रहण भारत में नहीं दिखाई देगा तो इसका सूतक भारत में मान्य नहीं होगा। वैशाख अमावस्या पर शनिदेव की पूजा करने से शनि के अशुभ प्रभाव कम होते हैं। तो इस दिन आप शनिदेव पर तेल, काले तिल, काला कपड़ा जरूर अर्पित करें। साथ ही सुबह के समय पीपल पर जल जरूर चढ़ाएं और शाम के समय एक तेल का दिया जरूर जलाएं। उम्मीद करती हूँ वीडियो में दी गई जानकारी दोस्तों आप सबके लिए यूजफुल होगी। वीडियो अगर पसंद आई हो और आपको लगा हो आपको कोई जानकारी मिली है, वीडियो को फ्रेंड फैमिली के साथ में लाइक शेयर करते चलिए। चैनल पर पहली बार मेरी आवाज़ सुन रहे हैं, सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें ताकि ऐसी और वीडियो आपको समय से मिल सके। चलिए मिलती हूँ नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक स्वस्थ रहिए, खुश रहिए।